परिजए पंसारी साइना की मा को सामान और उसका 248 रुपए का बिल देता है साइना की मा जल्दी से बिल का जोड़ करती हैं और पंसारी को 30 रुपए दे देती हैं पंसारी तुरंद ही उन्हें 52 रुपए वापस कर देता है साइना को आश्चरे होता है कि आखिर बड़े लोग बड़ी संख्याओं का जोड़ वा घटा इतनी जल्दी कैसे कर लेते हैं बच्चो इस अध्याय में आप दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को जोड़ना और घटाना जानेंगे आओ सीखें दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुह बना कर तता हासिल लगा कर जोड़ना दो और तीन अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुह बना कर तता रिन लगा कर घटाना एक अंक वाली संख्या के जोड से प्रारंब करते हैं पांच जमा साथ पराबर बारा होता है मीता के पास साथ चॉकलेट है वो साथ चॉकलेट और खरीद लेती है अब उसके पास कुल कितनी चॉकलेट है साथ जमा साथ बराबर चॉदा जी हाँ, मीता के पास अब चॉदा चॉकलेट है माधव के पास आठ शर्ट है उसके जाचा उसे दो शर्ट और दे देते है अब उसके पास कुल कितनी शर्ट है आठ जमादो बराबर दस जी हाँ, माधव के पास कुल दस शर्ट है दो अंकों वाली संख्याओं का दोबारा समुह बना कर या बिना बनाए उन्हें जोड़ना दस से लेकर 99 तक के बीच की सभी संख्याओं दो अंकों वाली संख्याओं कहलाती हैं आओ, अब दो अंकों वाली संख्याओं को जोड़ते हैं दो अंकों वाली संख्याओं को जोड़ने के क्रम में हम पहले एकाई के स्थान वाले अंक को और उसके बाद दहाई के स्थान वाले अंक को जोड़ते हैं आओ दो अंकों वाली संख्याओं के जोड को ठीक से समझने के लिए संख्या 14 तथा संख्या 23 को जोडते हैं इकाई के अंक वाले स्थान पर 4 तथा 3 अंक हैं 4 जमा तीन बराबर 7 दहाई के अंक वाले स्थान पर 1 तथा 2 अंक हैं एक जमाद दो बराबर तीन इसलिए चौदा जमाद तेईस बराबर है सैंतीस के हम दो अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुह बना कर भी जोड़ सकते हैं आओ देखें कैसे सोला जमाद बाईस कितने होते हैं जी हाँ सोला को दस जमाद छै भी लिखा जा सकता है बाईस को बीस जमाद दो भी लिखा जा सकता है अता छे जमाद दो बराबर आठ है दस जमाद बीस बराबर तीस है और तीस जमाद आठ बराबर अरतीस है इस प्रकार सोला जमाद बाईस बराबर अरतीस हुआ हासिल लगा कर दो अंकों वाली संख्याओं का जोड दो अंकों वाली संख्याओं को जोडने की दूसरी विधी हासिल विधी है आओ इसे एक उधारण की सहायता से समझते हैं 29 जमाच वाली इस कितने होते हैं इकाई के अंक वाले स्थान पर 9 तथा 4 अंक हैं 9 जमा 4 बराबर 13 हैं. इकाई के स्थान पर 3 अंक लिखते हैं और एक अंक को दहाई के स्थान पर ले जाते हैं. दहाई के स्थान के लिए कुलंक 1, 2 तथा 4 हैं. अताएक जमा 2 जमा 4 बराबर 7 है. इस प्रकार 29 जमाद 44 बराबर 73 हुआ तीन अंकों वाली संख्याओं का जोड 100 से 999 तक की संख्याएं तीन अंक वाली संख्याओं कहलाती हैं दो तीन अंक वाली संख्याओं को जोडने के क्रम में हम पहले इकाई के इस्थान वाले अंक को जोडते हैं उसके बाद दहाई के स्थान वाले अंक को और अंत में सैकड़े के स्थान वाले अंक को जोडते हैं आओ तीन अंक वाली संख्याओं के जोड को ठीक से समझने के लिए हम संख्या 143 वा 254 को जोडते हैं इकाई के स्थान पर तीन तथा चार अंक हैं तीन जमा चार बराबर साथ होता है दहाई के स्थान पर चार तथा पांच अंक हैं चार जमा पांच बराबर नौ होता है सैकड़े के स्थान पर एक तथा दो अंक हैं एक जमा दो बराबर तीन होता है इस प्रकार 143 जमा 254 बराबर 397 है आउ हासिल की सहायता से 2-3 अंको वाली संख्याओं को जोड़ना सीखते है 423 जमा 287 कितने होते है इकाई के स्थान पर 3 तथा 7 अंक है 3 जमा 7 बराबर 10 होता है इकाई के स्थान पर 0 लिखते है और एक अंक को दहाई के स्थान पर ले जाते है दहाई के स्थान पर 1, 2 तथा 8 अंक है एक जमा 2, जमा 8 बराबर 11 प्राप्त होता है दहाई के स्थान पर एक लिखते हैं और एक अंग को सहकड़े के स्थान पर ले चाते हैं सहकड़े के स्थान पर एक चार तथा दो अंग हैं एक जमा चार जमा दो बराबर साथ होता है इस प्रकार चार सो तेईस जमा दो सो सकतासी बराबर साथ सो दस है एक अंक वाली संख्याओं को घटाना आओ अब घटाने की ओर बढ़ते हैं हम एक अंक वाली संख्याओं के घटाने से प्रारंब करते हैं रजद भूका है उसकी माँ उसे चार चपातियां देती है वो तीन खा लेता है अब कुल कितनी चपातियां बच्चती हैं? आईए देखें, तीन को चार से घटा करने पर एक प्राप्त होता है अताहा रचत के पास एक चपाती बच्चती है प्रिया की मा उसके लिए गनित की बारा नोट बुक लाई उन में से वो साथ प्रयोग कर चुकी है अब कुल कितनी नोट बुक और बच्चें हैं? आईए देखें, साथ को बारा से घटा करने पर पांच प्राप्त होता है अताहा प्रिया के पास पांच नोट बुक बच्चती हैं दो अंकों वाली संख्याओं का दो बारा समुह बना कर या बिना बनाए उन्हें घटाना आओ, अब हम दो अंकों वाली संख्याओं को घटाना सीखते हैं पच्चिस घटा पारा कितने होते हैं? पहले हम एकाई के स्थान वाले अंक को घटाते हैं आईए देखें, दो को पांच से घटा करने पर तीन प्राप्त होता है. इसके बाद दहाई के स्थान वाले अंग को घटाते हैं. एक को दो से घटा करने पर एक प्राप्त होता है. इस प्रकार से पच्चीज घटा बारा बराबर तेरा प्राप्त होगा. 34 घटा 9 कितने होते हैं संख्या 34 में 3 दहाई वा 4 इकाई है और हम इसमें से 9 इकाई घटाना चाहते हैं क्योंकि 4 इकाई में से 9 इकाई नहीं घटाई जा सकती है इसलिए हम 1 दहाई को 10 इकाई में परिवर्थित कर देते हैं अब हमारे पास 2 दहाई तथा 14 इकाई है हम 14 इकाई से 9 इकाई घटा सकते हैं अताहा अब हमारे पास 5 इकाई और 2 दहाई शेश बचते हैं इस तरह से 34 घटा 9, 25 प्राप्त होता है 54 घटा 18 कितने होते हैं चलिए देखते हैं संख्या 54 में से 5 दहाई और 4 इकाई हैं हम 8 इकाई घटाना चाहते हैं हम 1 दहाई को 10 इकाई में परिवर्थित कर लेते हैं अब हमारे पास 14 इकाई और 4 दहाई हैं हम 14 इकाई में से 8 इकाई घटाते हैं हमारे पास 6 इकाई बशती हैं अब हम 4 दहाई में से 1 दहाई हटाते हैं तो हमारे पास 3 दहाई बशती हैं इस परिकार 54 घटा 18 बराबर 36 प्राप्द होता है रिन दे कर और बिना दिये दो अंकों वाली संख्याओं को घटाना आओ अब हम रिन की सहायता से दो अंकों वाली संख्याओं को घटाते हैं 65 घटा 27 कितने होते हैं क्यूंकि 5 अंक 7 से कम है इसलिए दहाई के स्थान वाली संख्या से एक अंक रिन लेते हैं जिससे अंक 5 अब 15 बन जाता है जोकी 7 से बड़ा है अतहा 15 घटा 7 बराबर 8 प्राप्द होता है क्यूंकि दहाई के स्थान का 6 अंक इकाई के स्थान के 5 अंक को एक रिन देता है इसलिए अब वो 5 हो जाता है 5 घटा 2 बराबर 3 प्राप्द होता है अतहा 65 घटा 27 बराबर 38 प्राप्द होता है अनुच की मा ने उसे 50 रुपए दिये उसने क्रिसमस के उस सफ़ पर 36 रुपए खर्च कर दिये अब उसके पास कितने रुपए बजे हैं उत्तर पाने के लिए हम 50 में से 36 घटाते हैं शुन्ने अंक 6 से छोटा है वो 5 अंक से 1 रुण लेता है और 10 हो जाता है 10 घटा 6 बराबर 4 प्राप्द होता है पांच अंक एक अंक रुण देकर 4 हो जाता है अताह 4 घटा 3 बराबर 1 प्राप्द होगा अर्थात 50 घटा 36 बराबर 14 प्राप्द होता है अनुच के पास अब 14 रुपए 6 बज़े हैं रुण देकर और बिना दिये तीन अंकों वाली संख्याओं को घटाना आओ अब तीन अंक वाली संख्याओं को घटाते हैं 364 घटा 241 कितने होते हैं चलिए देखते हैं सबसे पहले 4 में से 1 घटाते हैं जिससे 3 प्राप्द होता है फिर 6 में से 4 घटाने पर 2 और फिर 3 में से 2 घटाने पर 1 प्राप्द होता है अता 364 में से 241 घटाने पर हमें 123 प्राप्द होता है 754 घटा 227 कितने होते हैं चलिए देखते हैं 4 अंक 5 से रिन लेकर 14 हो जाता है अथा 14 में से 7 घटाने पर 7 मिलता है अब 5 अंक 1 अंक रिन देकर 4 हो जाता है अथा 4 घटा 2 परापर 2 प्राप्त होगा और 7 में से 2 घटाने पर 5 प्राप्त होता है इसलिए 754 में से 227 घटाने पर हमें 527 प्राप्त होगा हमने क्या चर्चा की? हम 2 और 3 अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुँ बना कर तथा हासिल की सहायता से जोड सकते हैं हम 2 और 3 अंकों वाली संख्याओं को दोबारा समुँ बना कर तथा रिन की सहायता से घटा सकते हैं